कोश्चन नमबर 86 है आपके सामने इसमें क्या दिया है एक पाइप A, B, C या फिलिंग पाइप and C is emptying पाइप मतलब A और B है जो वो टंकी को भरने का काम करते हो जो अपना C है वो टंकी खाली करने का काम करता हो इसके बाद क्या बोल रहा है A, B can fill in 72 and 90 minutes A बार सकता है 72 minutes में और B बार सकता है अपना 90 minutes में ठीक है अब यहां से निकाल लेते हैं अपन efficiency और LC हम 8-9 जा 72 होता 9-10 जा 92 होता 8-9 जा 72 इसकी आगए 10 इसकी ओगए 9-10 जा 98 इसकी efficiency आगए अब क्या गोल रहा है बें ठीक पाइप सार ओपन तोगेदा देंग फिल गेट इन टुगार्स ठीक है अपनको सीखी efficiency नहीं दी तो सीखी efficiency मानली मैंने सी क्केव काली करन बातकर हों मिलकर किसे efficiency कारगें किति दियर में हैं दो गुपर पूरा काम कर देंगे मतल्छ हैं क्योंकि यह सती ships में में इसकोई 120 minute कर ले क्योंकि यह सब म années 20 minute कर गया gagण के दिन Technology यह से जीरो से जीरो कड जाए अपनी जीरो से जीरो कड गएर करद दिया त्वेल फोर मिन इसी से 9 ठीक है यहां से किता बचा 2 into 3 6 यह 6 बचा मतलब अपने पास क्या आगए 18 minus C बराबर 6 और यहां से आगए C की value क्या आगए यह सी उस साइड गाए 18 में 6 minus हो गया 6 minus हो गया C की value क्या आगए 12 मतलब C की efficiency क्या आगए अपने पास 12 आगए अब question में आगए कब बोल रहा है question में आगए बोल रहा है कि A B are opened for 12 minutes A और B दोनों की efficiency मिला के किती है 18 ठीक है 18 की efficiency से 12 minutes तब open रखे गाए ठीक है then closed and C is open अब क्या कर दिया आप क्या कर दिया आगा C की efficiency किती है 12 12 की efficiency से किती दिन में 10 Q empty कर देगा तो time only X unit ठीक है तो यहां से नहीं बता सकते क्या आपन बता सकते है यह 12 से 12 कट गया X की value की तिया गई 18 मतला 18 में बतां Q खाली डवाल से कर देगा ठीक है